अर्योम नारायन हरी और जब समुद्र मन्थन पुनह आरम हुआ तो वारोनी सुरा के साथ ट्रकट हुई ये सुरा हमें मिलनी चाहिए सुरा के सुगंद मातर से ही असुरों की वृत्ती जागरित हो उठी और वो उसे प्राप्त करने के लिए तच्छन ललायित हो उठी माता सुरा अर्थात मदीरा हाँ हनुमान सुरापान मनुष्य की दुश वृत्तियों को जागरित कर देती है ये पंच महापाप में से एक है मनुष्य के जीवन की सुक शांती ही नहीं उनके जीवन का विनाश का कारण भी होती है सुरापान इसलिए कभी भी सुरापान नहीं करना चाहिए हमें झाये ये सुरापन चाहिए अमें जाये ये सुरापन चाहिए नहीं असरो शांत ये सुराप हमारा लक्ष नहीं है नहीं देतराज बली ये समुद्रमंतन से एकलाम थमारी देखो इस पूरती से बढ़ देगी हाँ हाँ असूरो ये आप लीजिए हाँ हाँ हाँ气 शह इस हो असूरो ये आप लिय आप ये आप लिय आपश लाँ इस सिय करूप लंग लंग लृ कुरदाः नम्री उरत परेले जुल्मक लेस लग다 ओङला हैُ कि भात्त कणा करें लुचा देले ंज़ान इसमा करें लुचान करें कि भात्त का देले जुल्मक ने प्रीक राथ करें लुचा है सुरा देखते ही आसूरी वृत्ती जाग उटिया इन असूरों की बस बहुत हो गया ये सुरा पान करके आपस में ही लड़कर मरना है या फिर अमरिक बीकर अमर होना है इस विनाशकारी सुरा की मांग मत करो हमें अमरिक मांगना है और कुछ नहीं जिससे की जब अमरिक उत्पन हो और हम उसकी मांग करें तो ये देवता विवाश हो जाएं हमें अमरिक प्रदान करने को सुनान रहे हमें अमरिक चाहिए और कुछ नहीं किन्तु दैतिराज सुराही नहीं, और भी अनेक बहुंबुल बस्तु है, क्या हम अन्देवताओं को ही देदेंगे। मूर खो तुम सब। यदि अम्रित मिला, तो उसका पान करके तुम सब अमर हो जाओगे। उजित है माराज, उजित है। आरंब किया जाए। तो ये योजना थी दैत्यराज बली के मन में। किन्तो समुद्र मन्थन मातरा अमरित के लिए ही हो रहा था। और असुर सारा अमरित ले गए, तो देवता तो… तावले मत हो हनुमान, प्रतीक्षा करो। कथा में अनेक रोचक मोड आने वाले हैं। वो दैत्यराज बली के समझाने पर असुर मान गए, और समुद्र मन्थन से जो अन्य वस्तुए निकली, जिनकी देवताओं ने मांगी, वो थी… पारिजात व्रिक्ष, पुष्पो से युक्त, जिसकी दिव्य आभा, कभी शीन नहीं होती। उसे देवराज इंद्र ने मांग लिया, जिसे वे स्वर्ग ले गए। सुष्पोर्ण पर्मपट में होती चारी थाओं आड़ाएं शुष्पोर्ण ररेतर ने करें इंद्र ने जिसे प्रक्ष्पोर्ण जिसे एंद्रीन ने फिर उत्सर्जित हुआ सर्व कामना पूर्ती करने वाला कल्प व्रक्ष उसे भी दीवता प्राप्त करके स्वर्ग ले गई तत पस्चात सुन्दर अपसराये प्रकट हुई असुरों का मन तो ललचाया किन्तु दैतराजबली की बात को स्मरन करके वे पीछे हट गए इस प्रकार अपसराये भी देवताओं को प्राप्त हो गई ले जाओ तुम देवताओं इन्हें भी आरंब किया जाए अपसरायों के पस्चात इंद्र देव का एरावत हाथी निकला जिसे रिशी दुरवाशा के श्राप के कारण इंद्र देव ने खो दिया था वो पुनह इंद्र देव को प्राप्त होकर स्वर्ग चला गया उसके पस्चात दिव्य अश्व उच्चे श्रुवा समुद्र से निकला अशूरों का धैर तूटता जा रहा था अशूरों को धैरिक होता देख इंद्र देव ने वो अश्व दैत्यराज बली को प्रदान कर दिया इंद्र ये अश्वा में मिलना ही चाहिए अश्वा में अश्वा में माता जोजो वास तूएं समुद्र से उत्सर्जित होई थी वो मात्र सारे देवता एवा मसूरों को ही प्राप्त होई थी ऐसा नहीं है हनुमान इसके पस्चात जो उत्सर्जित हुआ वो प्रभु भूले नात को प्राप्त हुआ श्वा में अश्वा में अश्वा में अश्वा प्रमक्रण देवता ऐसे उत्सर्जित होई देत्यराजबली, अकस्मात ही इतने घंगोर में गगीर आये हैं। देवराज, समुद्र में उची-उची लहरे उठ रही हैं। न जाने क्या होने वाला है। अ अ अ अ चंद्रमा की गुरुद्वा कर्षन अब शक्ति का प्रभाव है तेत्य राजबली देवराज लेरे कितनी भी उची हो हम समुद्र मन्थन नहीं रोकेंगे चंद्रमा के स्थित रहने से लेरों की विश्रुता बढ़ती जा रही है समुद्र मन्थन असम्मव है देत्य राज जाए कुछ भी हो जाए जब तक अम्रित की प्राप्ती नहीं होती हम मंतर नहीं रोक सकते अरंब करो देत्य राज वली स्थिती बहुत विकट उत्पन हो गई है देवो और असुरों को समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या होगा तब उनकी समस्या का समाधान सजाया गुर्मा अवतार प्रभू विश्नुदेर ने राज विश्नुदेर यद्नुदेर विए ने विप उनकी सम में विए राज सागान संवा रखिएर भीवतार प्रभू राज अक्षाफ कीजिए महादेव कराम भोले नाथ महादेव नाथ ने भक्तों के संकट को दूर करने के लिए आप आ गए प्रभू यह आपकी महानता है महादेव प्रभू श्री नारान के कुर्म अफ्तार ने मुझे स्मरण किया तो मुझे आना ही था प्रणाम जगत पालक श्री हरी विश्नुदेव प्रणाम देव अधी देव महादेव ना बुजिवा रहिए ना बढ़ुदेव चंद्र गुरत्वा ज्वार उठायो मन्थनकार पे संकट छायो तब हुँ कुर्मा यूप्टी लगाई भोले टारो विपती आई चंद्र जटा में धारे शंभू खुल गए मेघ विनए हुआ अम्भू शिव अब चंद्र शेखर धरिनामा देव करें जयकार प्रनामा अच्छा तो एस प्राकार भोले बाबा ने चंद्र मा को अपने शीश पर धारन किया और प्रभू चंद्र शेखर कहलाए थे हाँ उनके ऐसा करने से ही पुनह समुद्र मंधन संभव हुआ और तब समुद्र के गर्भ से जिसका उत्सर्जन हुआ उनकी क्रिपा प्राप्त करना सब चाहते हैं फिर वो देव हो दानव हो या मानव जह शी गुर्मा अपतार विष्नु देभ एंतुराज भारीगी सुर्ष्ट हरी ओम नारायध हरी हरी ओम नारायध हरी अब किसका उत्सरजन होने जा रहा है? अब किसका उत्सरजन होने जाए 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 और सम्रिद्धी प्रदाता देवी लक्ष्मी को प्रणाम देवी लक्ष्मी प्रणाम देवी मेघी लक्रणाव चिस करतेर देवी लक्र शेवी लक्ष्मी लक्ष्मी हमें पुणाः श्री संपन्ण करने लिए आपको कोटी कोटी प्रणाम देवी इनके तो इंग starving मात्र से ही ये श्री ही देवता पुणाः श्री संपन्ण हो गये हैं दन्द की देवी है ये तो हमें मिलने ही चाहिए अभी तक हम असुरों ने किसी चीज की मांग नहीं की है किन्तो हम इनके मांग करते हैं और सब को हम असुरों की ये बात मांद नी पड़ेगी धन संपदा के लालच में तुम सब को मती मंद कर दिया है यदि आप नहीं चाहतें तो आप इनकी मांग मत कीजे दैत्यराजबली किन्तो मुझ राहू को जीवन भारिन का तास बने रहना स्विकार है नहीं राहू मैं तो विवार करूँगा इससे पट्रानी बनाऊँगा इससे बस दैत्यराजबली अपने असूरों को बता दीजिए कि ये देवी लक्षमी है प्रभू श्री नारायन की अर्धाम गिनी इनके प्रती सम्मान जलग वेवार की अपेक्षा है हमें ये कोई भी हो परंतु हमारे परीश्रम से इनका अबिर्भाव हुआ है हमें मिलना ही चाहिए हम इसा करने का प्रयास भी करेंगा उसका आंद करने हम हमें अब्र आखे बढ़ने का प्रयास मत करो अधयाता परिणा भयांकर होगा माता, माता लक्ष्मी जी के प्रती, ऐसे दुर्भावना कैसे उत्पन हो गई असूरों के मन में? ये ही है असूरी वृत्ती पुत्र हनुमान, जिनके मन दूशित होते हैं, उन्हें मात्र अपना स्वार्थ दिखाई देता हैं, वो ये भी नहीं समझते कि कौन मा, बहन, पुत्री समान हैं, ऐसी वृत्ती वाले मनुष्य स्वैम हे अपने विनाश का मार्ग खोल देते हैं हम, सत्य है माता, यदि असूर भी देरताओं की ही भाती, माता लक्ष्मी जी को पुत्र भाव से प्रणाम करते, तो वो भी माता लक्ष्मी जी की कृपा के भागी होते हाँ हनुमान, क्यूंकि प्रणाम करने वाला स्वैम ही आशिरवात का अधिकारी बन जाता है फिर चाहे वो अपने शत्रु को प्रणाम करे या अपने ही तैशी को असूरो ने देवी लक्ष्मी को प्रणाम करने की स्थान पर दूशित दुरुष्टी से देख कर पाप किया था ऐसा ही महापाप भविश्य में लंकेश रावन करेगा और उसके पाप कृत्ति का परिणाम होगा उसका विनाश लंकेश रावन माता ये नाम तो हनुमान को सुना प्रतीत हो रहा है हनुमान अभी तुमारी स्मरण शक्ती शीन हो गई है पुत्र किन्तु चिन्ता मत करो समय आने पर तुम्हें सब स्मरण हो जाएगा परन्तु अभी अनियंत्रत असुरों को नियंत्रण करना अवश्य था माता यदि मैं वहाँ होता तो उसक्षन उन पापी असुरों को दण दे देता तनिक सब ही ये नहीं सोचता कि उन माय आवी असुरों के समक्ष हनुमान एक साधारन वानर बालक है तुम्हारी भावना में समझती हूँ पुत्र विदी का विधान है जैसी करनी वैसी भरनी पाप कर्म का दंड सबको किसी न किसी रूप में भूगना ही पड़ता है किन्तु ईश्वर पापी को तभी दंडित करते हैं जब उसके पापों का घड़ा भर जाता है इसी लिए देवी लक्षमी जी शांत रही उन्हें प्रतिक्षा थी मात्र अपने स्वामी प्रभूश्री नारायन की अगर इनके लिए युद भी करना पड़े तो हम पीछे नहीं हटेंगे अपने विनाश को आमन्त और मत तो असूरो अन्यधा तुम सबको भुगत ना होगा देवराज एंद्र, देतराज बली के होते हुए असूरो का कोई यहित नहीं कर सकता इनकी देवी लक्षमी को प्राप्त करने की मांग कोई अनुचित नहीं है समुद्र मंथन से जो भी निकल रहा है वो मात्र देवताओं का नहीं है असूरो का भी अधिकार है उस पर हाँ, हम असूरो का भी अधिकार है सक्मयर हम अपना अधिकार लेकर रहेंगे शांत हो जाए आपसर, शांत हो जाए करन्या कोई भेट की वस्तु नहीं है जिस पर कोई भी अपना अधिकार चटाने लगे ये अधिकार तो कर्ण्या का होता है कि वो किसे बरन करें आप असुर मेरा बरन करना चाहते हैं किन्तु ये सत्या सर्विदित है कि मैं श्री हरी विश्नु देश की अर्धांगिनी और मैं आज उन्ही के लिए यहां आई यदि आप विश्णु देव के लिए आई हैं तो विश्णु देव है कहां अता हुचित होगा कि आप हम में से किसी का वरन कर ले देवराज यहसुर माता लक्ष्वी और प्रभु नारायर के प्रति ऐसे प्रश्ण कैसे कर सकते हैं हम सब समर्थ हैं शक्सिशानी हैं अगर वरन करना है तो हमारा कीजिए देवी आपको इच्छा अनुसार वरन करने का अधिकार देते हैं हम में से किसी एक को चुन लीजे जो यहां उपस्तिती नहीं है उसका अपरण कैसे कर सकती है आप मुझे विश्वास है मेरे स्वामी विश्नुदेव यही है किन तो यहां विश्नुदेव है कहाँ हाँ होते तो हमें दिखाई देते परंतो यहां तो मात्र कुर्म है जिसे सभी देवता तुका अवतार मात रहे हैं स्वामी श्री हरी के कुर्मा वतार को प्रणाव देवता जो मान रहे हैं वो सत्यन इनके उपस्तिती कार्थ है कि मेरे स्वामी श्री हरी विश्नुदेव यही उपस्तित है तो क्या आप हम महाबली असुरों को छोड़कर इस कुर्मा वतार विश्नु का वरण करेंगी बताइए यही असुर तेवी लक्षमी के साथ अभधरता का व्यवार कर रहे हैं स्वामी विश्नुदेव के प्रतिक्षा करके आप समय व्यर्थ में नश्च कर रही हैं आपके समक्ष एक से बढ़कर एक महाबली योद्दा महा एश्वर ये शाली असुरों पस्तित हैं वरण कर लीजे किसी भी असुर का स्वामी ये कैसी परिक्षा ले रहे हैं आप मेरी ये प्रतिक्षा की घडिया असुच्छ होती जा रही है मैं यहां आ गई हूँ अब आप भी आ जाए श्री हरी नारायन देवेश्वरे प्रणाम श्री हरी आप अचानक यहां तेवी लक्षमी उपस्तित हो चुकी है फिर आप उन्हें इतनी प्रतिक्षा क्यों करा रहे हैं उन्होंने भी तो मुझे बहुत प्रतिक्षा कराई है देवेश्वरे श्री हरी ये बालकों की भाती हट है आपका या कोई लीला आप जो चाहे समझ लीजे देवी अच्छा तो एक बहन के हट से आपका परिजय नहीं हुआ है आपको स्मरण है न मेरे विवा में भाता की सभी रीतियां आपने निभाई थी तो ये आपकी बहन पार्वती आपको हटात भी देवी लक्षमी के समक्ष ले जा सकती है तो आप चल रहे हैं भाता विश्नुदेव या मैं अच्छा अच्छा चलता हूं सत्य तो ये है कि मैं अपनी भेन देवेश्वरी की ही प्रतिक्षा कर रहा था बिना भेन के भाई कैसे जा सकता है विवा के लिए स्वामी क्यों प्रतिक्षा कर रहा रहे है मुझे मत कीजे प्रतिक्षा विश्टु देव नहीं मेरे इस्वामी राहा ॥ा राहा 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 मेरे इस्वामी, राना देवी लक्ष्मी को लाने में हमने श्रम किया है विश्नु देव कैसे ली जा सकते ही ने मुझे चाहिए मुझे चाहिए हाँ मुझे चाहिए शंक क्या हुआ कहा खो गई बहन लक्ष्मी आपके स्वामी आपके समक्ष है मुझे चाहिए क्या है क्या है यह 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 क्या है मुझे मुझे अ जाente अदुखुत अलोकिक मंगल बेला होत पुनह लच्छ मी हरि मेला विश्णु कमुला दो मुदिता तेव ब्रम्हा शिव सब हर्शिता वर्माला जब दारी परस्पर परसाए सब उश्प युगल पर व्यापत है कनकन में उल्लासा आई पुनह करवे श्रीवासा कैसा अद्भुत एवं मनोरम होगा वो तरिश्य प्रभुश्री हरी नारहन का विवाह माता लक्ष्मी के साथ भूले बाबा तथा समस्थ देवगण एवं देवयां भी उपस्थित माता कितने भागे शाली होंगे वो जो इस उनहरे बल के साक्षी होंगे माता कितना असी मानंद का सुख प्राबदुआ होगा जब माता पार्वती जी ने अपने ब्राता श्री हरी ने कि नारायन एवं माता लक्ष्मी जी का मिलन करवाया होगा सत्य हनुमान बिछडे परिजनों को मिलाने के आनंद की तो कोई कल्पना ही नहीं होती ऐसे मिलन के परमानन का अनुभब तुम्हें भी होगा हनुमान जब भविश्य में तुम भी इनका मिलन कराओगे फिर क्या हुआ माता? देवी लक्ष्मी के आने से देवताव पुनाह श्री संपन होकर नई उर्जा से भर उठे पुनाह सागर मन्थन तीव रग्यती से प्रारंब हो गया फिर वो शण आही गया जिसकी प्रतीक्षा तेव एवं दानव दोनों समूदाए बड़ी व्यग्रिता से कर रहे थे जैश्री हरी विश्कुदेव जैश्री हरी विश्कुदेव जैश्री हरी विश्कुदेव प्रतेक व्यक्तिकोस की योग्यता और कर्मा नुसार ही इश्वर फल देते हैं